नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि मैं जो है TOP 100 GK करा रहा हूं, साथ ही साथ TOP 100 ENGLISH WORD करा रहा हूं, जिसमें से TOP 100 ENGLISH WORD का मैंने 9 वीडियो करा दिया, 10वां वीडियो जल्द आएगा। और साथ ही साथ TOP 100 GK का मैंने 10 वीडियो करा दिया है और प्रत्येक वीडियो में 100 क्वेश्चन यानी 1000 क्वेश्चन का जीके कराया है और 900 इंग्लिश वर्ड्स कराया है, ठीक है। और ये, अ, 1000 क्वेश्चन का जीके ये हो चुका है। उसके बाद ये जो हमारा है, ये हमारा 11वां, अ, जीके का वीडियो होगा, इसमें भी 100 कुल प्रश्न है, यानी टोटल अब हमारा 1100 जीके का प्रश्न हो जाएगा, प्रश्न को संग्रह हो जाएगा। दोस्तों, अगर इन सभी को आप कर लेते हैं तो आपका डेफिनेटली जो है जीके का सेक्शन कवर हो जाएगा, क्योंकि मैंने ये इतना सारा जीके को क्वेश्चन करा दिया कि अगर आप ये सब याद कर ले तो और आप किसी, आपको जो है किसी भी बुक वगैरह का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। और साथ ही मैं बता दूं, यहाँ पे देखिए जो भी ये मैंने जीके लिया है वो TOP 100 GK है, ठीक है, टॉप है, सारा सारा टॉप, अ, अ, जीके है। और साथ ही साथ यहाँ पे आगामी सभी सरकारी परीक्षाओं के लिए ये सारे महत्वपूर्ण है, ठीक है। और पिछला TOP 100, अ, TOP 100 के दसों वीडियो यानी 1 से लेकर 10 तक का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। सारे प्रश्न पिछले वर्षों में पूछे गए हैं, जो भी सारा है पिछले वर्षों के प्रश्न हैं और आने वाले परीक्षाओं में काम आएंगे, ठीक है। तो ज़रूर से ज़रूर बाकी जो अगर आपने पिछला 10 वीडियो नहीं देखा है तो वो 10 वीडियो ज़रूर देख लें और ये हमारा 11 वीडियो ज़रूर देखें। और साथ ही साथ हमारे चैनल में नया है तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर दें, ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएं हैं उसकी जानकारी आपको मिल सके, ठीक है। और बता दूं कि CURRENT AFFAIRS भी मैं जो है 1 से 5 फरवरी के बीच में डाल दूंगा संपूर्ण जनवरी महीने का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। <clears throat> पहला क्वेश्चन हमारा देखिए, मुद्रास्फीति किस कारण से होता है? तो मुद्रास्फीति जो होता है वो किस कारण होता है? तो ये हमारा मुद्रा पूर्ति में जब वृद्धि हो जाता है, मुद्रा, अ, मुद्रा पूर्ति में जब वृद्धि होता है तो मुद्रा स्फीति होता है, ठीक है। अगला हमारा संविधान में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख कौन से भाग में किया गया है? तो संविधान में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख हमारा चौथे भाग में किया गया है, ठीक है। अच्छा, अगला देखिए, गणतंत्र का अर्थ क्या है? तो गणतंत्र का अर्थ होता है राज्य जहाँ स-, जहाँ सरकार वंशागत ना हो और जिसे आम नागरिक चुनती हो, यानी जो सर, जिस सरकार को जनता के द्वारा चुना, चुना जाता है उसको गणतंत्र सरकार या गणतंत्र राज्य कहा जाता है, ठीक है। चौथा नंबर देखिए, एल नीनो जल धारा, एल नीनो जल धारा कहाँ है? तो पेरू के तट पर है, ठीक है, याद रहेगा एल नीनो।
इसी प्रकार से हमारा अगला देखिए, अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा और लिपि में है? तो अशोक के अधिकांश अभिलेख हमारा प्राकृत भाषा में है और ब्राह्मी लिपि में है। कौन सा? ब्राह्मी लिपि में है, ठीक है। अगला देखिए छः नंबर, भारतीय संगीत, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ जो कहा जाता है उसे सामवेद को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? सामवेद को, ठीक है। सेवेंथ नंबर है an introduction of the dream land, an introduction of the dream land नामक पुरस्कार, पुस्तक होगा यहाँ पे, ठीक है। पुस्तक, पुस्तक के लेखक कौन है? तो भगत सिंह है, ठीक है। अगला, द्विफोकसी लेंस का आविष्कार किसने किया था? तो ये हमारा होगा बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। किसने किया था? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। अगला देखिए, भीमबेटका की गुफाएं कहाँ हैं? तो ये हमारा मध्य प्रदेश में है, ठीक है। अगला हमारा देखिए दस नंबर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत 21 जनवरी 2015 को क्या शुरू हुआ? तो सुकन्या समृद्धि योजना। तो ये जो हमारा सुकन्या समृद्धि योजना है ये हमारा 21 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अंतर्गत शुरू किया गया था, ठीक है, इस योजना को। खारे पानी में क्या पाया जाता है? तो खारे पानी में हमारा नमक पाया जाता है, यानी सल्ट पाया जाता है। नमक का सूत्र क्या होता है? तो एन ए सी एल, ये एन ए मतलब हो गया सोडियम, सी एल मतलब हो गया क्लोरीन। अगला जो हमारा है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं बारह नंबर, कागज का जलना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ये हमारा रासायनिक अभिक्रिया। रासायनिक अभिक्रियाएं ऐसी अवस्थाएँ हो, ऐसी क्रियाएँ होती है जिसमें जब एक रूप से जब दूसरा रूप में उसका परिवर्तन हो जाता है, यानी एक स्टेट से वो दूसरे स्टेट में चली जाती है, ठीक है, ऐसे जाने के बाद फिर वो वापस नहीं आ पाती है। जैसे कि कागज़ अगर जल जल करके वो राख हो जाएगा तो क्या फिर उसे वापस कागज़ में कागज़ बनाया जा सकता है? नहीं। तो ये सारा रासायनिक प्रक्रिया कहलाएगा। अगला देखिए थर्टीन नंबर, बिना बुझा हुआ चूना, बिना बुझा हुआ चूना जो ठोस होता है ना, का रासायनिक सूत्र क्या है? सी ए ओ। यानी जो हम लोग चूना खरीद के लाते हैं दीवार को रंग करने के लिए, वो जब पानी में नहीं डालते हैं तो उससे पहले हमारा सी ए ओ के रूप में होता है, ठीक है।
अगला एम पी थ्री क्या है? अब तो एम पी थ्री से आप सभी परिचित होंगे अगर आप सॉन्ग वगैरह सुनते होंगे तो। तो ये हमारा ऑडियो का एक प्रारूप है, ठीक है, ऑडियो सॉन्ग का प्रारूप है। अच्छा, अगला, पानी में डाला गया नींबू बड़ा दिखता है क्यों? अगर आप पानी में नींबू या किसी छड़ वगैरह को डाल दे तो वो बड़ा दिखेंगे, प्रकाश का अपवर्तन वहाँ काम करता है। किसका काम? प्रकाश का। प्रकाश के अपवर्तन के कारण पानी में डाला गया नींबू बड़ा दिखता है। अगला देखिए सोलह नंबर, सीधा और आभासी छवि बनाती है। कौन बनाता है सीधा और आभासी छवि? तो ये हमारा समतल दर्पण जो होता है ना, समतल दर्पण सीधा और आभासी छवि बनाता है। अगला, मानव आँख के किस भाग पर छवि बनती है? तो रेटिना जो होता है हमारा, रेटिना पर बनता है, ठीक है। <clears throat> अठारह नंबर है, ग्रहों का पथ जिसमें वे चक्कर लगाते हैं क्या कहते हैं? अब जो ग्रह होता है ना, ग्रह जैसे प्लैनेट्स, प्लैनेट्स जो होता है वो जिस पाथ पर वो रोटेट करते हैं उसको हमारा कक्षा कहलाता है। कक्षा यानी अंग्रेजी में इसे ऑर्बिट कहते हैं, ठीक है। अगला देखिए, मंगल ग्रह जिसे मार्स प्लैनेट कहा जाता है, सूर्य से कितने नंबर पर आता है? तो चौथे नंबर पर आता है। अगर हम लोग इसको देखें तो सबसे पहले कौन सा ग्रह आता है? बुध आता है, यानी बुध यानी मरकरी। उसके बाद शुक्र, शुक्र यानी वेनस, उसका बाद पृथ्वी, पृथ्वी मतलब अर्थ, उसके बाद मंगल, मंगल यानी मार्स, उसके बाद जुपिटर, जुपिटर बृहस्पति, बृहस्पति मतलब जुपिटर, उसके बाद शनि, शनि माने सैटर्न, उसके बाद अरुण यानी यूरेनस, उसके बाद नेपच्यून, अरुण के बाद वरुण, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, नौवां ग्रह जो था हमारा प्लूटो, उसको हटा दिया गया क्योंकि वो सूर्य के सूर्य के कक्षा की परिक्रमा नहीं करता है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए, चंपारण बीस नंबर, चंपारण आंदोलन किस राज्य में हुआ था? बिहार में हुआ था, ये सभी को मालूम होना चाहिए, ठीक है। लघु पाषाण क्या होते हैं? तो लघु पाषाण हमारा पत्थर के औजार होते हैं, ठीक है, पत्थर के औजार लघु पाषाण। <clears throat> अगला देखिए, किस सरकार में राजनीतिक शक्तियों को अधिक से अधिक नागरिकों में विभाजित की जाती है? मतलब जो भी राजनीतिक पॉलिटिक्स पावर है उसको ज़्यादातर लोगों को दे दिया जाता है, यानी जिस कंट्री में डेमोक्रेसी है उसी में ये होता है, यानी लोकतांत्रिक देश में, ठीक है। <clears throat> अगला हमारा है doctor doctor B R Ambedkar द्वारा संविधान का हृदय का तथा आत्मा किस किसे कहा गया? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने यानी भीमराव अंबेडकर ने संविधान यानी कॉन्स्टिट्यूशन का हृदय और आत्मा, हार्ट एंड सॉल किसको कहा? तो अनुच्छेद बत्तीस को कहा है। किसको? अनुच्छेद बत्तीस। ये क्या है आप जा करके गूगल में सर्च कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर नंबर देखिए, बेरोजगारों को मासिक भत्ता भुगतान करने वाला यूरोप का पहला देश। तो जो बेरोजगार हैं वहाँ मासिक भत्ता उन्हें मिलता है, वो है हमारा फिनलैंड, ठीक है, फिनलैंड में मिलता है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है, भारत में ऐसा ज़रूर होना चाहिए क्योंकि भारत में बहुत ज़्यादा बेरोजगारी है। अगला, भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीन शैली क्या है? तो भरतनाट्यम। ये जो हमारा है भरतनाट्यम, ये भारतीय शास्त्रीय नृत्य की सबसे प्राचीन शैली है, ठीक है, भरतनाट्यम। स्थिर वैद्युत आकर्षण के नियम की खोज किसने की थी? तो कुलॉम ने किया था। किसने? कुलॉम ने। कुलॉम याद रहेगा। अगला, हरियाणा सरकार द्वारा तीर्थ दर्शन योजना का उद्देश्य क्या है? तो तीर्थ दर्शन योजना यानी प्लानिंग का उद्देश्य था वरिष्ठ नागरिकों को तीर्थ यात्रा करवाना, ठीक है। अगला जो हमारा है ट्वेंटी एट नंबर यानी अट्ठाईस नंबर, प्रसिद्ध ग्रंथ लीलावती, प्रसिद्ध ग्रंथ लीलावती भारत के किस प्राचीनतम विषय से संबंधित है? तो ये हमारा गणित है, ठीक है। लीलावती हमारा एक गणित का विषय है। वाटर पोलो और कबड्डी में खिलाड़ियों की कितनी संख्या होती है? तो कुल सात संख्या है, ठीक है। अगला, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप यानी आईसीसी का आविष्कार किसने किया? तो रॉबर्ट नॉयस ने किया था। रॉबर्ट नॉयस ने इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का आविष्कार किया था। अगला, पारितंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या होता है? तो पारितंत्र में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत हमारा सूर्य का प्रकाश होता है, ठीक है। अगला अगला हमारा है ओजोन, जिसको ओ थ्री कहा जाता है, का आ, क्या अवशोषित करती है? तो ओजोन हमारा पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है और पृथ्वी तक पहुँचने नहीं देती है, क्योंकि ये काफ़ी हानिकारक पराबैंगनी किरणें होती हैं और अगर ये पृथ्वी तक पहुँच जाए तो इंसानों के लिए, जीव जंतुओं के लिए खतरा पैदा कर सकती है, ठीक है। पराबैंगनी किरणों को अंग्रेजी में अल्ट्रावायलेट रेज कहा जाता है, ठीक है।
अगला देखिए, हरगोविंद खुराना को नोबेल पुरस्कार मिला था। कब मिला था? तो 1968 में मिला था। और क्यों मिला था? तो उन्होंने जीन संश्लेषण पर काम किया था, ठीक है, जीन संश्लेषण पर काम किया था, जीन सिंथेसिस पर काम किया था, जिसके कारण उन्हें 1968 में नोबेल पुरस्कार मिला था। थर्टी फोर नंबर है, सूर्य पर ऊर्जा निर्माण का क्या कारण है? क्योंकि सूर्य में तो ढेर सारा एनर्जी है, तो वो इसलिए क्योंकि वहाँ पे नाभिक या संलयन का काम होता है, ठीक है। संलयन का मतलब होता है फ्यूज़न होना, ठीक है। और अगर फ्यूज़, फ्यूज़न मतलब होता है संलयन होना और विखंडन का मतलब होता है फिशन होना, ठीक है। तो न्यूक्लि-, वहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूज़न के कारण सूर्य में ऊर्जा का निर्माण होता है। थर्टी फाइव नंबर है कि लाल लिटमस नीला हो जाता है कब? जब लाल लिटमस पर भस्म डाल दिया जाता है तो उसका रंग नीला हो जाता है। अच्छा, अगला, नीला लिटमस लाल हो जाता है कब? जब लाल लिटमस पर अम्ल यानी एसिड डाल दिया जाता है, ठीक है। न्यूटन का कौन सा नियम तैर, तैरने पर लागू होता है? तो न्यूटन का जो तीसरा नियम है वो तृतीय नियम तैरने पर लागू होता है। हर एक क्रिया के विपरीत प्रतिक्रिया होता है, ये न्यूटन का तीसरा नियम है। रेडियोधर्मिता की इकाई क्या है? तो रेडियोधर्मिता की इकाई हमारा क्यूरी है, ठीक है, क्यूरी, ठीक है। अगला हमारा है, बैंक दर में परिवर्तन होने से क्या प्रभावित होगा? तो ब्याज की, ब्याज की बाजार में जो दर है वो प्रभावित होगा, ठीक है, ये चीज़ है। कौन भारतीय राज्य व्यवस्था में सर्वोच्च है? तो कौन सा जो भारतीय राज्य व्यवस्था उसमें सबसे उच्च, सबसे ऊपर माना जाता है? तो संविधान को और संसद दोनों को, संविधान और संसद दोनों को जो है हमारा भारतीय राज्य व्यवस्था में सबसे ऊपर का दर्जा दिया जाता है, ठीक है। भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो संविधान सभा ने बनाया था। किसने बनाया था? संविधान सभा ने बनाया था। अगला, इंडोनेशिया की राजधानी क्या है? तो हमारा इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, और वो किस द्वीप पर है? तो हमारा वो जावा द्वीप पर है, ठीक है। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता जावा द्वीप पर है।
अगला जो प्रश्न है वो हमारा कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? तो कुल अक्षांशों की संख्या 180 है, ठीक है, हमारे पृथ्वी पर। ये अक्षांश वास्तविक नहीं होता, आभासी अक्षांश होते हैं, ठीक है। महावीर का मूल नाम क्या है? तो वर्धमान। महावीर का मूल नाम था वर्धमान। अच्छा, हड़प्पा कालीन स्थल जो है रोपड़, रोपड़ एक हड़प्पा कालीन स्थल था, वो किस नदी के किनारे स्थित था? तो सतलज, ठीक है। अगला, बांग्लादेश का स्वतंत्रता कब मिला? तो 26 मार्च 1971, ठीक है, 1971। हिंदू विवाद विधेयक 2016 कब पारित किया, पारित किया गया? कहाँ पारित किया गया? हिंदू विवाद विधेयक 2016 पाकिस्तान में पारित किया गया। गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय, गोल्डन ग्लोब पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय ए आर रहमान, ठीक है। ये बहुत ही बड़े कौन है? म्यूजिशियन है। मृदंगम, मृदंगम किस प्रकार का वाद्य यंत्र होता है? तो दो मुंह वाला, दो मुंह वाला ढोल होता है, ठीक है। दो मुंह वाला ढोल को मृदंगम कहा जाता है। क्वांटम सिद्धांत किसने दिया? तो ये हमारा मैक्स प्लांक ने दिया था क्वांटम सिद्धांत, याद रहेगा। अगला है, किस पुस्तक का संबंध मोगली नामक एक पात्र से है? अगर आप मोगली देखे होंगे तो आपको पता होगा ये हमारे जंगल बुक में आता है। किसमें? जंगल बुक में मोगली आता है। अगला देखिए, कोशिका में न्यूक्लियस की खोज सबसे पहले किसने की थी? तो रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। रॉबर्ट ब्राउन ने ही बताया था कि कोशिका के अंदर न्यूक्लियस यानी केंद्रक है, ठीक है। विश्व का सबसे छोटा फूल क्या है? तो वुल्फिया। वुल्फिया हमारा विश्व का सबसे छोटा फूल होता है। अगला, वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो वॉशिंग मशीन हमारा अपकेंद्रण के सिद्धांत पर काम करता है, ठीक है। भस्म जिसे क्षार कहा जाता है का स्वाद कैसा होता है? तो खारा होता है। अच्छा, अगला देखिए, जब मुद्रा का मूल्य गिर जाता है और कीमतें बढ़ जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? मुद्रा स्फीति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मुद्रा स्फीति। 57 नंबर है, मांसपेशियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो मायोलॉजी। क्या कहलाता है? मांसपेशियों का अध्ययन मायोलॉजी कहलाता है। अगला जो हमारा है वो है संविधान संशोधन प्रक्रिया कौन से भाग में है? तो भाग 20 में हमारा संविधान संशोधन का प्रक्रिया दिया हुआ है।
59 नंबर कह रहा है कि संविधान कब लागू किया गया? तो 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था, ठीक है। जबकि संविधान बनकर तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को, ठीक है। मरियाना ट्रेंच कहाँ है? तो प्रशांत महासागर में है। अगला, सागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है? तो सुनामी कहा जाता है। चाणक्य का दूसरा नाम क्या है? कौटिल्य और एक विष्णुगुप्त। तीन नाम है, चाणक्य, कौटिल्य, विष्णुगुप्त। वैदिक युग की प्राचीनतम संस्कृति का उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है। वैदिक युग की सबसे पुरानी संस्कृति का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। विश्व का पहला नकदी रहित यानी कैशलेस अर्थव्यवस्था वाला देश कौन सा बन गया? तो स्वीडन बन गया, ठीक है। 9 जनवरी को हम क्या मनाते हैं? भारतीय प्रवासी दिवस या प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। वेल्थ ऑफ नेशंस नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो एडम स्मिथ ने लिखा था। एडम स्मिथ ने वेल्थ ऑफ नेशंस नामक पुस्तक लिखा। पुष्कर मेला आयोजित कहाँ किया जाता है? तो पुष्कर मेला हमारा राजस्थान में आयोजित होता है। अगला, यूजर और कंप्यूटर के बीच ऑपरेटिंग सिस्टम का नियंत्रण क्या कहलाता है? 68 नंबर है। तो यूजर और कंप्यूटर के बीच जो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम, उसको हम इंटरफेस कहते हैं। क्या कहते हैं? इंटरफेस। यही नियंत्रण कर, करता है दोनों के बीच। विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वोच्च होता है कहाँ? जल में। विशिष्ट ऊष्मा का मान सर्वोच्च होता है हमारा जल में, ठीक है। अगला है हमारा, गर्भाशय में शिशु का पता लगाते हैं। गर्भाशय में शिशु का पता कैसे लगाते हैं? तो ये हम अल्ट्रासाउंड के माध्यम से लगाते हैं। ऑटोमोबाइल गाड़ियों से उत्पन्न होती है, क्या उत्पन्न होती है? कार्बन मोनो, कार्बन मोनोऑक्साइड। क्या? कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होता है और ये काफ़ी विषैला गैस है जो हमारे श्वसन को प्रभावित करता है, श्वसन तंत्रों को प्रभावित करता है। जेट इंजन की खोजकर्ता कौन है? फ्रैंक, फ्रैंक व्हिटले। कौन है? फ्रैंक व्हिटले जो है जेट इंजन के खोजकर्ता है। अगला जो हमारा है वो है प्याज का खाने वाला भाग क्या कहलाता है? तो प्याज का खाने वाला भाग हमारा गुद्देदार, गुद्देदार पत्ते होता है वो, ठीक है। कोशिका के राइबोसोम, कोशिका के राइबोसोम का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रोटीन बनाना, प्रोटीन सिंथेसिस करना का काम होता है, प्रोटीन संश्लेषण।
कुपियर बेल्ट क्या है? तो कुपियर बेल्ट हमारा बर्फीला भू भूमंडलीय पिंड है, ठीक है, जो वरुण की परिक्रमा करता है, ठीक है। तो कुपियर बेल्ट जो है वरुण की परिक्रमा करता है। ये वरुण जो एक प्लेनेट है जिसको हम लोग नेपच्यून कहते हैं, ये हमारे सौरमंडल का सबसे अंतिम प्लेनेट है। 76 नंबर कह रहा है सी एस ओ का पूरा नाम क्या है? तो सी एस ओ का पूरा नाम है C for central, S for statistical, central statistical, O for organisation, central statistical organisation. NABARD, NABARD क्या है? N A B A R D. NABARD जो है कृषि सहायक विशिष्ट बैंक है, कृषि सहायक एक विशिष्ट बैंक है, यानी कृषि क्षेत्र में नाबार्ड ऋण वगैरह देता है। 78 नंबर कह रहा है कि भारत संविधान में कितने प्रकार के रिट का उल्लेख किया गया है? तो हमारा भारतीय संविधान में कुल पाँच प्रकार के रिटों का उल्लेख किया गया है। भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो राज्यों का संघ। तो भारतीय, भारत के संविधान में भारत को कहा गया है कि भारत जो है हमारा सभी राज्यों का एक संघ है, मतलब एक ग्रुप है, ठीक है, एक संघ है, ठीक है। पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की थी? तो हमारा फजलुल हक ने तैयार किया था, ठीक है, पाकिस्तान प्रस्ताव। भीमबेटका रॉक शेल्टर कहाँ है? तो भीमबेटका रॉक शेल्टर हमारा मध्य प्रदेश में है, ठीक है। भीम बट भीमबेटका की गुफाएँ भी मध्य प्रदेश में है। भूटान की एक सदन या विधायिका का नाम क्या था? तो यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है, तो साइलेंट रहता है सोगड़ू, ठीक है, सोगड़ू। ट्रेन टू पाकिस्तान किसने लिखा था? तो विक्रम सेठ ने लिखा था। अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन जो करता है ना, मतलब सबसे बढ़िया प्रदर्शन जो खेल में करता है उसको अर्जुन पुरस्कार मिलता है। किस खेल की ओलंपिक में 112 वर्षों के बाद वापसी हुई थी? तो गोल्फ। गोल्फ को 112 सालों के बाद दोबारा वापस एक बार लिया गया था। डायनेमो का आविष्कार किसने किया था? माइकल फैराडे ने किया था डायनेमो का आविष्कार। कृषि का विकास, तो कृषि का विकास क्या है? तृतीय पंचवर्षीय योजना है। क्या है कृषि का विकास हमारा? तृतीय पंचवर्षीय योजना के अंदर लाया गया था, ठीक है।
अगला जो हमारा है वो है पुनर्जनित रेशा सेलुलोज क्या कहलाता है? पुनर्जनित रेशा सेलुलोज हमारा रयोन है। ताजमहल स्थित है कहाँ? तो यमुना नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। किसने बनाया था? शाहजहां ने बनाया था। नीला थोथा यानी ब्लू विट्रियोल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो C U S O four, copper sulphate, ठीक है। कॉपर सल्फेट को ही नीला थोथा या ब्लू विट्रियोल कहते हैं। काबोल क्या है? तो कंप्यूटर की एक भाषा है काबोल। किसे पादप जगत का उभयचर कहा जाता है? तो ब्रायोफाइट को कहा जाता है। ब्रायोफाइट को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। कोशिका भित्ति कहाँ पाया जाता है? तो पेड़ पौधों में पाया जाता है, ठीक है। अगला देखिए, गरजती चालीसा क्या है? तो गरजती चालीसा हमारा दक्षिण गोलार्ध की तेज गति की पछुआ हवा है, ठीक है। अगला, संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है? तो कानूनी अधिकार अब बन गया है, ठीक है। शेर शाह के बचपन का नाम क्या था? तो फरीद खां। शेर शाह के बचपन का नाम था फरीद खां। अगला हमारा है सर्व शिक्षा अभियान कितने वर्ष के आयु के सभी बच्चों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करता है? तो सर्व शिक्षा अभियान जो है छः से चौदह वर्ष के सभी लड़कों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करता है, ठीक है। अगला देखिए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर क्या है? तो कराची है, लेकिन पाकिस्तान का राजधानी पूछा जाता तो इस्लामाबाद होता। कालिदास सम्मान देती है, कौन सा सम्मान देती है? मध्य प्रदेश, सॉरी, कालिदास जैसा सम्मान कौन से राज्य में दिया जाता है? तो कालिदास एक सम्मान है जो मध्य प्रदेश सरकार देती है। भारत में आ, सालारगंज संग्रहालय कौन सा? भारत में सालारगंज संग्रहालय कहाँ है? तो हैदराबाद में है, ठीक है। तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। तो हमारा ये लेकर के ग्यारहवा टॉप हंड्रेड का ग्यारहवा GK GS का वीडियो समाप्त हो गया और ये हमने इसको लेकर के टोटल ग्यारह सौ जी के क्वेश्चन कर लिया है, ठीक है। तो इलेवेंथ टॉप हंड्रेड ये वीडियो था और हम प्रत्येक में सौ है, यानी सौ क्वेश्चन, ठीक है, यानी टोटल ग्यारह सौ हम लोगों ने क्वेश्चन आंसर कर लिया। और ये आपका जो है फॉर एवरी कम्पिटिटिव एग्ज़ाम, हर एक कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में काम आएगा। और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को by subscribing our YouTube channel. Thank you, ठीक है। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो जल्द आएगा, ठीक है। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।